किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। गेहूं में 30 से लेकर 50 दिन के बीच में कुछ ऐसे काम अगर किसान भाई कर लेते हैं, गेहूं के प्रति पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले निकलते हैं, बालियाँ लंबी मोटी वजनदार बनती है और गेहूं की पैदावार ज़्यादा निकलती है। किसान भाइयों छोटा सा ये वीडियो होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक और अपने किसान साथियों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों गेहूं की बुवाई के बाद 30 दिन से लेकर 50 दिन के बीच का जो समय होता है वो फसल का सबसे ज़रूरी समय होता है। इस समय पर गेहूं में कल्ले निकलना शुरू होते हैं, गेहूं की गबोट अवस्था शुरू होती है। इस समय पर फसल की उचित तरीके से आपको देखरेख करना है। पहली चीज़ आती है खरपतवार नियंत्रण। तीस दिन के बाद अगर आपके खेत में खरपतवार रहेंगे तो निश्चित तौर पर आपका उत्पादन कम होगा। खरपतवार एक तो पौधे की ग्रोथ को प्रभावित करते हैं, खादों को ग्रहण करते हैं, जिससे फसल कमज़ोर रहती है, पैदावार कम होती है। खरपतवार नियंत्रण आप समय पर करें, रासायनिक दवाओं के सहारे खरपतवारों को कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आती है खादों का प्रयोग। गेहूं की फसल में पहला पानी 20-22 दिन के आसपास किसान भाई लगा देते हैं, दूसरा पानी 30 या 35 या 40 दिन के आसपास जब भी आप लगाए तो इस समय पर जो भी खाद आप पहले पानी पर नहीं दे पाए हैं उन खादों का प्रयोग जरूर करें। जैसे कि गेहूं में अगर आप ज़्यादा फुटाव और ज़्यादा कल्ले लेना चाहते हैं तो गेहूं की फसल में आपको दो बार यूरिया देना है। पहला यूरिया पहले पानी पर दिया, तीस दिन के बाद अगर आप दूसरा पानी लगाएंगे तो दूसरा यूरिया भी दूसरे पानी पर देना है। यूरिया का काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा जिंक सल्फेट अगर आपने पहले दे दिया, इस समय पर कोई भी खाद की आवश्यकता फसल को नहीं होती है। ज़रूरत के अनुसार आप पौधे में खादों का प्रयोग कर सकते हैं। फसल अगर कमज़ोर है माइक्रोराइजा खाद का प्रयोग कर सकते हैं। जड़ों के विकास के लिए आप सागरिका दानेदार का प्रयोग कर सकते हैं। अलग अलग अपनी फसल की कंडीशन के अनुसार आप खादों का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा तीसरी चीज़ आती है एनपीके खादों का प्रयोग। किसान भाइयों तीस दिन से लेकर पचास दिन के बीच में अगर आपकी फसल कमज़ोर है, बढ़वार रुक चुकी है, तो आप अपनी फसल में एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे आपके खेत में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की पूर्ति होती है, जिससे गेहूं पीला पड़ना खत्म हो जाता है, गेहूं में हरापन आता है, गेहूं की ग्रोथ बढ़ती है, पौधे में फुटाव ज़्यादा आता है, ज़्यादा कल्ले निकलते हैं, जिससे कहीं ना कहीं हमारी जो पैदावार है वो भी अधिक होती है। एक एकड़ में एक के जी एन पी के उन्नीस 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 का एक सौ पचास लीटर पानी में आपको खेत में स्प्रे करना चाहिए। इसके अलावा पचास दिन के बीच में जो भी आप यूरिया वगैरह देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। पचास दिन के बाद आप यूरिया वगैरह भी ना दें। इस समय पर उचित तरीके से देखरेख करना है, खास करके सिंचाई का विशेष ध्यान देना है। अगर खेत में अच्छी नमी होगी तो पौधे की ग्रोथ बढ़ेगी, पौधा हरा भरा बना रहेगा, ग्वालियाँ लंबी बनेगी, मोटी बनेगी, वजनदार बनेगी। इस समय पर गेहूं की गबोट अवस्था शुरू होती है। इस समय पर आपको फसल की देखरेख करना है। वैसे फसल में स्प्रे की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि फसल में कीट व रोगों का अटैक कम होता है। अगर आप इस तरीके से देखरेख करेंगे तो गेहूं की फसल में फुटाव ज़्यादा आएगा, कल्ले ज़्यादा निकलेंगे और फल फूलों का विकास अच्छे से होगा, जिससे गेहूं की पैदावार अधिक होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।